Hello guys, welcome to Unacademy. मैं हूं Aniket Aggarwal एंड आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट जानवर के बारे में पढ़ेंगे जो कि Current Affairs में काफ़ी ज़्यादा आया था एंड ये आपके Prelims 2020 के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये एनवायरनमेंट से रिलेटेड है। ये है Indian Gaur या फिर Indian Bison. ये Nilgiris में पाया जाता है। इसके बारे में हम सारा कुछ जानेंगे, इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है, क्या कुछ इसके कंजर्वेशन के लिए किया जा रहा है और क्या कुछ चीज़ें हैं जिससे इसको थ्रेटन मिलता है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही इस बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स जो Unacademy के Articulate चैनल की हैं वो मिलती रहें। You should also join our Telegram channels, तो आप लोगों को हमारे Telegram चैनल्स को भी ज्वाइन करना चाहिए जिससे कि आपकी यूपीएससी की तैयारी अच्छे से हो सके, क्योंकि आपको इसमें रेगुलर अपडेट्स मिल जाएंगे, PDF फाइल्स मिल जाएंगी और अन्य रिसोर्सेज जो भी आपके एग्जाम से संबंधित हैं वो सारे के सारे यहाँ पे डाल दिए जाते हैं। तो आपको डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक मिल जाएगा। तो ये Unacademy Articulate का Telegram चैनल है। इसके अलावा ये मेरा पर्सनल डिस्कशन ग्रुप है स्टडी टाइम वाईटी, आप इसे सर्च करेंगे तो Telegram पे आ जाएगा। इसके अंदर आपके कोई भी सवाल जवाब हो तो वो आपको सभी एड्रेस किए जाते हैं। एंड ये मेरा अनिकेत सर के नाम से Telegram चैनल है जिसपे मेरी और जो अपडेट्स हैं वो आती रहती हैं, तो आपको इसको भी ज्वाइन कर लेना चाहिए। ऑफकोर्स ये सब फ्री है। तो हमारे नए तीन बैचेस शुरू हो रहे हैं Unacademy प्लस पे, जो कि आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन कराएंगे 2020-21 के प्रीलिम्स के लिए एंड ऑफकोर्स मेंस के लिए, और पूरा इंटरव्यू कोर्स भी इसमें कवर होगा। तो आप देख सकते हो कि ये बायलिंगुअल बैच है, इसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों का ही इस्तेमाल किया जाएगा। ये हिंदी ओनली बैच है जिसके अंदर अगेन अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तो आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाएगी और काफ़ी ज़्यादा आपको कंफर्टेबल रहेगा। एंड ये इंग्लिश ओनली बैच है, अगर आपको रीजनल लैंग्वेजेस आती हैं या फिर हिंदी नहीं आती, आप इंग्लिश मीडियम से पढ़ते हैं तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट बैच है। तीनों के अंदर ही आपका जो बैच है वो 15 जून से स्टार्ट हो रहा है और आपका पूरा कंप्लीट इसमें सिलेबस कराया जाएगा। प्रीलिम्स और मेंस की टेस्ट सीरीज़ भी कराई जाएगी, डाउट क्लियरिंग सेशंस भी होंगे और इंटरव्यू प्रिपरेशन भी कराई जाएगी। एंड आप अगर मेरा कोड यूज़ करते हो ANI7 तो आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 24 मंथ्स का प्लान है जिसमें आपको 67% तक ऑफ मिल जाता है एंड 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग my code. And अगर आप 12 मंथ्स का प्लान लेते हो तो आपको 54% डिस्काउंट मिलता है और ANI7 code use करके आपको 10% एक्स्ट्रा और डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके अलावा हमारे एक all India free mock test हो रहा है 21 जून को, जिसके अंदर आप पार्टिसिपेट कर सकते हो और अपनी सेल्फ असेसमेंट देख सकते हो कि आप कहाँ पे स्टैंड करते हैं और आपको कितनी प्रिपरेशन की किस एरिया में ज़रूरत है।
So recently the first population estimation exercise of the Indian Gaur और Indian bison was carried out in Nilgiri forest division of Tamil Nadu. तो पहली बार इसकी जो पूरी पॉपुलेशन है उसका एस्टिमेट करवाया गया है कि हमारे पास कितने इंडियन बाइसन्स जो है मौजूद हैं नीलगिरी फॉरेस्ट के अंदर, जो कि तमिलनाडु के अंदर स्थित है। तो अगेन आपको स्टेट पूछा जा सकता है कि नीलगिरी फॉरेस्ट में कहाँ पर है, तो तमिलनाडु डिवीजन, तमिलनाडु के अंदर आता है Nilgiri forest division. World Wide Fund for Nature India assisted the exercise and highlighted that there are estimated 2000 Indian gaurs across the division. तो जो वर्ल्ड वाइड फंड है फॉर नेचर इन इंडिया, इन्होंने भी इसमें हेल्प किया है। इसके अंदर इन्होंने काफ़ी ज़्यादा अपनी एसोसिएशन दिखाई है और एक एस्टिमेट के मुताबिक लगभग 2000 हमारे पास इंडियन बाइसन्स नीलगिरीज के अंदर पाए जाते हैं। ये आप पिक्चर देख सकते हो, ये है इंडियन Bison या Indian Gaur और ये नीलगिरी के अंदर पाया जाता है तमिलनाडु में। The Indian Gaur और Bison, इसको साइंटिफिकली बॉस गौरोस बोला जाता है, is the largest and tallest in the family of wild cattle in grazing animals. तो ये इंपॉर्टेंट है। इसकी क्या विशेषताएं हैं? इसकी विशेषता ये है कि एक तो ये बहुत बड़ा है, आप देख सकते हो विशालकाय है ये, एंड इसके अलावा ये टॉलेस्ट है, ये काफ़ी ज़्यादा लंबा भी है, जिसके कारण ये सभी वाइल्ड कैटल में यानी कि सभी तरह की जंगली गायों में सबसे बड़ा और विशाल माना जाता है। और ये ग्रेजिंग एनिमल है, यानी कि एक हर्बीवोरस एनिमल है, घास वगैरह ही खाता है। The destruction in the grassland has led to the decline in availability of food for these animals. तो हमें पता ही है कि जैसे जैसे जो पैस्चर्स हैं वो ख़त्म हो रहे हैं, जंगल ख़त्म हो रहे हैं, तो ऑफ कोर्स इनको खाने वगैरह की कमी हो रही है, जिससे कि इनकी पॉपुलेशन दिन ब दिन कम होती जा रही है। Due to planting of commercially important trees such as lush grasslands has diminished, which is prime source of fodder for the cattle. तो अगेन हमें कमर्शियल ट्रीज़ जो होते हैं जैसे कि रबर वगैरह हो गए, इनको लगाना होता है और ये बहुत ज़्यादा जगह लेते हैं। और जो लश ग्रासलैंड्स होते हैं यानी कि जो पूरे के पूरे घास के मैदान होते हैं जहाँ पे पेड़ नहीं होते या ना के बराबर पेड़ होते हैं, तो उन्हीं में बाइसन्स जो है वो फ्लरिश करते हैं। नॉर्थ अमेरिका में भी बाइसन्स उसी एरिया में फ्लरिश करते थे, तो वो ऑटोमेटिकली ख़त्म होने लग गए क्योंकि ग्रासलैंड्स को क्लियर करके या तो हमने उसको एग्रीकल्चर लैंड बना लिया या फिर हमने उसको जो है प्लांटेशन के लिए कमर्शियल लैंड बना लिया, जिसके अंदर हम टीज प्लांटेशन कर रहे हैं, कॉफ़ी प्लांटेशन कर रहे हैं या रबर प्लांटेशन जैसी चीज़ें कर रहे हैं। तो अल्टीमेटली इनका जो खाना था, इनका जो फॉडर था वो ख़त्म होने लग गया और इनकी पॉपुलेशन डिक्रीज होने लग गई। They have to fight for their food due to indiscriminate grazing of domestic animals in the area. उसके बाद जो बचा खुचा फूड होता है यानी कि बची खुची जो घास होती है वो जो डोमेस्टिक गायें हैं वो खा लेती हैं, क्योंकि जो किसान वगैरह होते हैं वो अपने डोमेस्टिक गाय को छोड़ देते हैं चराने के लिए। उसके अलावा भी अगर हम देखें तो यहाँ पे इलीगल हंटिंग होती है। पोचिंग का मतलब इलीगल हंटिंग की जाती है इंडियन Bison की, क्योंकि इनकी कमर्शियल वैल्यू बहुत ज़्यादा है और इनका जो मीट है वो काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है, स्पेशली नेपाल वाले एरिया में। तो इंडिया नेपाल बॉर्डर पे काफ़ी ज़्यादा इसका मीट बिकता है, तो मीट के लिए भी इसे हंट किया जाता है।
आईयूसीएन की स्टेटस की बात करें तो ये वल्नरेबल कैटेगरी में आता है, तो ये आपको याद रखना है कि यहाँ पे प्रीलिम की स्टेटमेंट बन जाती है कि Indian gaur was recently in news, ये कौन से स्टेट को बिलोंग करता है, फर्स्ट स्टेटमेंट बना देंगे। सेकंड स्टेटमेंट बना देंगे कि ये जो है ये एंडेंजर्ड लिस्ट के अंदर आता है, तो ये आपको याद रखना है ये वल्नरेबल लिस्ट में आता है। और जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसके शेड्यूल वन में आता है। Nowadays this animal is kept well and protected in some of the famous national parks of India like Nagarhole, Bandipur, Kabini and Masinagudi, Mudumalai. तो ये कुछ एरियाज दिए गए हैं जहाँ पे इसको प्रोटेक्ट करके हमने रखा हुआ है। अब wild life fund for nature in India की बात कर लेते हैं, क्योंकि इसका भी जिक्र हुआ था, इन्होंने असेसमेंट में काफ़ी हेल्प की है। तो ये एक चैरिटेबल ट्रस्ट है जिसको कि 1969 में बनाया गया था और ये एक लीडिंग कंजर्वेशन एजेंसी है इंडिया की। तो इंडिया के अंदर ये सबसे ज़्यादा जो एनिमल को कंजर्व करना और उनकी हेल्प करना उन सब चीज़ों में पार्टिसिपेट करता है। और उसके बाद इन्होंने 1987 में अपना नाम चेंज कर लिया था वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड से world wide fund for nature in India. तो ये इन्होंने नाम चेंज कर लिया था। तो अर्लियर नाम जो था वो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड था। It is a science-based organization which addresses issues such as conservation of species, habitat, climate change, water, environment, education and uh, many others. तो अगेन ये साइंस बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है, साइंटिफिक प्रिंसिपल्स पे काम करती है और काफ़ी सारे जो एनवायरमेंटल इश्यूज हैं उनके ऊपर आवाज़ उठाती है और हेल्प करती है, जैसे कि स्पीशीज़ को कंजर्व करना। तो अभी हमने देखा कि Indian Bison के लिए काम कर रहे हैं। हैबिटेट को बचाना, हैबिटेट को आप हमेशा एड्रेस से डिनोट करो। हैबिटेट का मतलब होता है किसी भी जीव का एड्रेस, किसी भी स्पीशीज़ का एड्रेस। तो उनके नेचुरल घर को, नेचुरल एड्रेस को, नेचुरल रहने की जगह को प्रोटेक्ट करना, क्लाइमेट चेंज के बारे में अवेयरनेस फैलाना, आवाज़ उठाना, वाटर और एनवायरमेंटल एजुकेशन देना कि वाटर कंजर्व करो, वाटर को वेस्ट ना करो, वाटर हार्वेस्टिंग करो, वो सब चीज़ें करना, एनवायरमेंटल एजुकेशन को बढ़ाना, एनवायरनमेंट के प्रति एक जो सिंपथी की भावना है, एम्पैथी की भावना है, वो जागृत करना लोगों के अंदर। तो ये सब काम भी ये करते हैं। तो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन में इनका काफ़ी बड़ा रोल है। इनका जो अगर हम मेन एम की बात करें तो मेन एम है to stop the degradation of planet's natural environment and build a future in which humans live in harmony by nature. यानी कि इस तरह का प्लैनेट बनाएं हम, इस तरह की धरती को बनाएं जहाँ पे जो प्लैनेट की डिग्रेडेशन है, अर्थ की डिग्रेडेशन है, वो ख़त्म कर सकें और जो नेचुरल एनवायरनमेंट है हम अर्थ के उसको बचा सकें और ऐसा फ्यूचर हो जिसके अंदर ह्यूमंस जो हैं और नेचर जो है दोनों हारमोनी में रहें, दोनों के बीच में लड़ाई ना हो, जिसके कारण एनवायरनमेंट का पतन ना हो। Conserving the world's biological diversity, world की पूरी की पूरी जो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी है उसको बचा के रखना। तो बेसिकली जो एनिमल्स एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, हमने फोर्थ और सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन के बारे में पढ़ा, तो हमने कई सारी मास एक्सटिंक्शंस पढ़ी थी। उसके अंदर जो अभी लेटेस्ट मास एक्सटिंक्शन है जो सिक्स्थ वाली है वो किसके कारण हो रही है, वो ह्यूमंस के कारण हो रही है। इसके अलावा हमने माइक्रोप्लास्टिक पॉल्यूशन के बारे में भी पढ़ा था, तो उसकी भी सेपरेट वीडियो बनाई हुई है, उसको आप जाके देख सकते हो। तो उसके अंदर भी हमने देखा था कि किस तरह से जो प्लास्टिक के छोटे छोटे कण हैं वो हमारी बायोडाइवर्सिटी को, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को ख़त्म कर रहे हैं, और जो सी के अंदर, डीप ओशन के अंदर जो आपके बायोलॉजिकल हॉटस्पॉट्स हैं वहीं पे वो माइक्रोप्लास्टिक हॉटस्पॉट्स भी बन रहे हैं। तो ये सभी चीज़ें जो है कहीं ना कहीं एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन के कारण है, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को थ्रेट करते हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों को बचाना, इन सब चीज़ों से बचाना जो फंड है उसका काम है। Ensuring that the use of renewable natural resources is sustainable, तो रीन्यूएबल एनर्जी का आप प्रयोग करें और उसको भी सस्टेनेबल वे में प्रयोग करें। तो फॉर एग्जांपल अगर आप हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल कर रहे हो, पानी का इस्तेमाल कर रहे हो, तो उस टाइम पे भी ऐसा ना हो कि आप हर एक पानी को ही बांध बना के रोक दो, जिससे कि जो उस सी के अंदर या उस नदी के अंदर जो जानवर हैं, जो मछलियाँ हैं, वो सब पीड़ित होती रहें, वो मरने लग जाएँ। तो हमें उन नेचुरल रिसोर्सेज का जो कि रीन्यूएबल हैं, जो अपने आप को रीजनरेट कर देते हैं, जो रीजुविनेट हो जाते हैं, उनका भी ख्याल रखना है कि उनसे जो लाइफ जुड़ी हुई है वो लाइफ खतरे में ना पड़े। इसके अलावा promoting the reduction of pollution and wasteful consumption, तो प्रदूषण को हमें कम करना है। जिस जिस भी तरह के प्रदूषण होता है, स्पेशली व्हीकुलर प्रदूषण हम देख रहे हैं कि कोरोना वायरस के बाद कितना कम हो गया है, तो हम चाहे कितना भी दोष दे जाएं कि इंडस्ट्रीज़ ने पोल्यूशन कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, लेकिन मेन जो कॉज ऑफ एयर पोल्यूशन है वो आपका व्हीकल्स है। तो जितने भी व्हीकल्स हैं उनको यूज़ मिनिमम होना चाहिए और वेस्टफुल कंजम्पशन नहीं होनी चाहिए। बहुत सारे हमारे रिसोर्सेज होते हैं जो हम लग्जरी में उड़ा देते हैं, तो लग्जरी के अंदर वेस्टफुल जो कंजम्पशन की हमें आदत पड़ गई है इस नई सोसाइटी में, कंज्यूमरिज्म को इतना ज़्यादा बढ़ाया वेस्ट ने। तो कंज्यूमरिज्म का मतलब क्या होता है कि आप एक डिमांड क्रिएट करते हो कंज्यूमर के माइंड में। आपको एडवर्टाइजमेंट दिखाई जाती है कि देखो ये बड़ा अच्छा फ़ोन है, आपके मन में एक डिमांड आती है, इच्छा आती है, डिज़ायर आती है, डिज़ायर से डिमांड बनती है, डिमांड से सप्लाई क्रिएट होती है और अल्टीमेटली कंपनी जो है उसको प्रॉफिट मिलता है। तो वो आपसे वो पैसा निकलवा रहा है जो अदरवाइज आपने खर्च ही नहीं करना था, डिमांड क्रिएट करके। तो आर्टिफिशियल डिमांड क्रिएट करके जब आप पैसा निकलवा रहे हो तो उसको कंज्यूमरिज्म कहा जाता है। तो कंज्यूमरिज्म के नाम के नाम पे कुछ भी बेचा जा रहा है आजकल। आप देखते हो कि वेब सीरीज के नाम पे वल्गर चीज़ें बेची जा रही हैं एंड ऑल, इसको भी हमने डिस्कस किया था। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो कंज्यूमरिज्म के नाम पे कुछ भी चीज़ें बेची जा रही हैं, तो ये वेस्टफुल कंजम्पशन के अंदर आता है। लोग अपने आप को कूल मानते हैं कि अगर वो गाड़ी फालतू चला रहे हैं या वो पेट्रोल ख़राब कर रहे हैं एंड ऑल, तो ये जो चीज़ें हैं कहीं ना कहीं टैकल करनी चाहिए। तो अगर आप लोगों का माइंडसेट जो है, लोगों की जो साइकोलॉजी है उसको चेंज कर सकते हो, अगर आप साइकोलॉजी पे असर डाल देते हो लोगों की, बच्चों की स्पेशली, कि आपको वेस्टफुल कंजम्पशन नहीं करना किसी भी चीज़ का। इलेक्ट्रिसिटी है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप सारा दिन सारी लाइटें ऑन छोड़ो, अगर आपको ब्रश करना है तो पानी की टूटी को ऑन छोड़ो। तो ये सब चीज़ें अगर आप उनके माइंड में इनकलकेट कर देते हो, वर्च्यूज़ को इनकलकेट कर देते हो, तो ऑटोमेटिकली आपका जो काम है वो आसान हो जाएगा। तो इसी चीज़ के ऊपर ये प्रमोट करते हैं। It has been revealed that majority of the animals in conflict-prone areas in the region live dangerously close to the human habitats due to their habitat loss and fragmentation, exacerbating the profitability of having problematic interaction with humans. तो बहुत ज़्यादा ना यहाँ पे एक मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट आपको देखने को मिल रहा है, और ये एलिफेंट्स के संदर्भ में भी हमें कर्नाटका और केरला साइड देखने को मिला था। तो बेसिकली मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट क्या होता है कि हमने फॉरेस्ट को छोटा कर दिया। सपोज इतना बड़ा फॉरेस्ट था, हमने क्लियर कर करके फॉरेस्ट को इतना छोड़ दिया। अब ये जो एनिमल्स हैं और यहाँ पे हमने इंसानों की बस्तियाँ बना दी, अब ये जो बस्तियाँ हैं यहाँ पे इंसान रहता है, लेकिन फॉरेस्ट वालों को क्या पता, उनका तो आपने 80% एरिया खा लिया, तो ये जो है कहीं ना कहीं यहाँ पे आ जाएंगे, तो कभी ना कभी वो यहाँ पे आ जाएंगे, तो मैन और एनिमल का कन्फ्लिक्ट होगा, वो अपने आप को बचाने के चक्कर में मैन पे अटैक करेंगे, उन्हें लगेगा मैन हमें मार रहा है, मैन को लगेगा वो हमें मार रहे हैं और हम उन पे अटैक करेंगे, जिससे कि अगेन लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी होगा, क्योंकि अल्टीमेटली जीतेगा तो मैन ही, क्योंकि उसके पास बंदूक है, उसके पास और हथियार है, जिससे कि वो उस वाइल्ड एनिमल को मार देगा। तो हैबिटेट लॉस एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है जिसके कारण मैन एनिमल कन्फ्लिक्ट हो रहा है। और रिसेंटली हमने लास्ट ईयर भी देखा था एलिफेंट्स के साथ काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी कि एलिफेंट्स जो हैं वो इंसानों के ऊपर अटैक कर रहे हैं या वाइस वर्सा हो रहा है, क्योंकि वो इंसानों की बस्तियों में घुसाते हैं और फिर बस्तियों को तबाह कर देते हैं और फिर रिटेलिएशन में मैन उनको मार रहा है। तो ये वाला हमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम को सुलझाना होगा, जिसके लिए हमें डेडिकेटेड एरियाज़ को छोड़ना पड़ेगा, पैचेस को छोड़ना पड़ेगा जो कि इनके लिए वाइल्ड एनिमल्स के लिए रखे जाएं। प्लस हमें उनके लिए वे भी बनाना पड़ेगा। सपोज करो कि ये दो एरियाज़ हैं जो कि फॉरेस्ट लैंड है और बीच में हमने ह्यूमन सेटलमेंट्स बना दी, ये सारा ह्यूमन सेटलमेंट है। तो अब इस फॉरेस्ट से दूसरे फॉरेस्ट में जाने के लिए F1 से F2 तक जाने के लिए इनको एक रास्ता देना चाहिए हमें। तो इसके लिए हमें यहाँ से ह्यूमन सेटलमेंट्स को ख़त्म करके एक एरिया बना देना चाहिए ताकि ये फ्रीली आपस में इंटरैक्ट कर सकें। तो फॉरेस्ट वन के जो जीव हैं वो फॉरेस्ट टू तक जा सकें। तो इस तरह का भी हम एक जो ब्रिज है या आप कह सकते हो एक वे है बीच में, वो बना सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा सजेशन माना जाता है। Due to easy availability of food and lack of threat from predators, Gaur prefer inhabited tea estates and human settlements. इनको लगता है कि अगर हम ह्यूमन सेटलमेंट्स की तरफ जाएंगे तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि एक तो यहाँ पे कोई प्रीडेटर नहीं होगा, यहाँ पे कोई जंगली जानवर नहीं होगा, एंड नंबर टू हमें कोई थ्रेट भी नहीं है एज सच। और फटाफट आपको टी स्टेट्स मिल जाते हैं, क्योंकि चाय की काफ़ी ज़्यादा कमर्शियल खेती की जाती है Nilgiris में, तो चाय के बागान पे खा लेंगे या फिर इंसानों से कुछ मिल जाएगा वहाँ पे खा लेंगे। तो इसलिए भी ह्यूमन सेटलमेंट्स की तरफ जा रहे हैं। The spread of invasive species of plants in the reserve forest have further degraded the gaur's natural habitats. तो invasive species के ऊपर भी हमने सेपरेट टॉपिक किया हुआ है। हमने मसल्स के बारे में देखा था कि मसल्स किस तरह से इंडिया के अंदर आ गए हैं, जो कि असल में साउथ अमेरिका में पाए जाते थे और वो इंडिया में आ गए हैं, वो इन्वेसिव स्पीसीज हैं। तो जो किसी भी स्पीशीज़ जो भी किसी एरिया में नहीं पाई जाती, दूसरे एरिया में आके उसकी लोकल स्पीशीज़ को ख़त्म कर दे और पूरे एरिया को ऑक्यूपाई कर ले, उसको हम इन्वेसिव स्पीसी कहते हैं। तो यहाँ पे जो प्लांट्स हैं वो भी इन्वेसिव प्लांट्स आ गए हैं, जिससे कि जो गौर्स नेचुरल खाना खाया करते थे वो खत्म हो गया है। तो ये भी एक प्रॉब्लम है। इसके अलावा change of land use pattern, land के अंदर जो चेंजेस हमने किए हैं, जैसे कि converting tea estates into resorts and buildings has led to the erection of more fences, limiting the traditional pathway used by the gaurs to move in between habitats. तो सेम चीज़ जो मैंने आपको बताई कि अब ये वाला जो एरिया है यहाँ पे, चलो सपोज करो पहले चाय के बागान भी हों, तो उस केस में भी इनके पास एक एरिया होता था कि वो F1 से F2 जा सकते थे। लेकिन अब हो क्या रहा है, हो रहा है ये कि ये दोनों चीज़ें टोटली क्लोज हो चुकी हैं, क्योंकि बीच में हमने कंक्रीट के जंगल यानी कि रिजॉर्ट्स, बिल्डिंग्स, इस तरह की चीज़ें बना दी हैं, जिसके कारण ये लिमिटेड हो गए हैं, ये F1 से F2 में नहीं जा सकते विदाउट एनकाउंटरिंग ह्यूमन बींग्स। तो ये भी अपने आप में एक प्रॉब्लम है।
In areas except Nilgiri Forest Division, there are sizable population of gaurs, but interaction with the humans is completely less due to the native forest being largely free from invasive flora and land use pattern also remaining sustainable, uh, relatively stable. तो अगेन नीलगिरी फॉरेस्ट के अलावा जहाँ पे हमें Indian Gaur या Indian Bison जो है वो पाया जाता है, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छी हालत है, क्योंकि वहाँ पे अभी जो हमने प्रॉब्लम्स डिस्कस की वो नहीं पाई जाती, यानी कि वहाँ पे इन्वेसिव स्पीसी नहीं है जिससे कि उनका नेचुरल खाना ख़राब नहीं हुआ है, वहाँ पे अभी भी नेटिव फॉरेस्ट्स हैं, लैंड यूज़ पैटर्न को ख़राब नहीं किया गया है, तो बीच में कहीं ना कहीं थोड़ा कच्चा रास्ता है जहाँ से जो इनकी मूवमेंट है वो आसानी से हो पाती है। तो इसीलिए हम देखते हैं कि जो Indian Gaur जो नीलगिरी के अलावा पाए जाते हैं, Bison अलग पाए जाते हैं, वो काफ़ी हद तक स्टेबल हैं और वो ठीक से काम कर रहे हैं, वो ठीक से रह पा रहे हैं, लेकिन जो खतरा है वो नीलगिरी फॉरेस्ट डिवीजन में है। So with this we have completed this topic of Nilgiris and Indian Gaur. I hope आपको समझ में आ गया होगा और इससे रिलेटेड अगर कोई एमसीक्यू आएगा तो आप उसे आसानी से अटेम्प्ट कर पाओगे। और जो इन्वेसिव स्पीसीज वाला है वो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो आप सर्च करोगे invasive species by Aniket Aggarwal तो आपको उसका वीडियो मिल जाएगा, एंड अदरवाइज आप ग्रुप में मुझसे पूछते हो, मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। तो देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि आप अपने favourite teacher से सीख सकते हैं। तो इसके अंदर कोई Teachers के ऊपर बंदिश नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं और आपको वहाँ पे पॉलिटी पढ़ाने वाले सर जो हैं वो अच्छे लगते हैं और उनका पॉलिटी आपको समझ में भी आता है, लेकिन हो सकता है इकोनॉमिक्स या हिस्ट्री या कोई और सब्जेक्ट है जो आपको नहीं समझ में आता या आप उन टीचर से नहीं समझना चाहते, किसी और टीचर से पढ़ना चाहते हैं, तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है, कहीं और जाना पड़ता है। लेकिन Unacademy प्लस में ऐसा नहीं है, आपको जिस भी टीचर से जो सब्जेक्ट समझ में आता है आप उससे वो पढ़ सकते हैं। तो आपने ए सब ए टीचर से सपोज कीजिए पॉलिटी पढ़ा, आपको अच्छा लगा, लेकिन ए टीचर का ज्योग्राफी आपको अच्छा नहीं लगा, तो आप किसी और बी टीचर के पास जाकर भी उस सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं और उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कितनी मर्जी बार Teachers को स्विच कर सकते हैं। अपने हिसाब से जो आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ Teachers लगता है आप उनके जो लेक्चर्स हैं वो देख सकते हैं और अपना सिलेबस घर बैठे बैठे आराम से पूरा कर सकते हैं। सेकंड, यहाँ पे आपको dedicated डाउट क्लियरिंग sessions मिलते हैं, तो यानी कि आपके सारे डाउट्स जो हैं वो टू the point बिल्कुल साथ के साथ ही निपटारा कर दिया जाता है, तो निप इन the बड हो जाता है, ताकि कोई भी डाउट ऐसा ना हो जो लिंगर ऑन करता रहे और बाद में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, रिवीजन के टाइम पे आपको प्रॉब्लम आए, तो आपके सारे डाउट्स को स्पेसिफिक सेशंस के अंदर कंप्लीटली कवर कर दिया जाता है। अगेन, जो बहुत बार आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं उसमें ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आपका क्लियरिंग डाउट सेशन चलता रहेगा, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होते रहेंगे। उसके बाद आपको एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मल्टीपल जो courses हैं वो मिल जाते हैं और आपको Unlimited Access मिल जाता है पूरी Unacademy लाइब्रेरी का। तो सपोज़ कीजिए आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं, एंड आईएएस की भी तैयारी कर रहे हैं। अब आईएएस के बीच में आपके यूपी पीसीएस का एग्जाम निकल आता है, तो उस टाइम पे आपको यूपी पीसीएस के लिए कोई स्पेसिफिक courses देखने हैं, स्पेसिफिक लेक्चर्स देखने हैं, तो आप वो भी इसी सब्सक्रिप्शन के अंदर देख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन आपको अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी बेसिकली करा रही है, तो एक ही सब्सक्रिप्शन से आपको बहुत कुछ मिल जाता है। तो अगेन अगर आप अच्छे से इसका फ़ायदा उठाएं तो आप मल्टीपल एग्जाम्स भी क्रैक कर सकते हैं और जो आपकी बेस्ट जो आपको जॉब लगती है आप उसको रख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको बिना डबल पैसे खर्च किए आपकी अच्छे से सारी तैयारी हो जाती है। एंड अगेन घर बैठे बैठे, क्योंकि घर बैठे बैठे एक बहुत बड़ा कंफर्ट है और आपके बहुत सारे पैसे बचते हैं, क्योंकि आप देखिए अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं तो आपका एक तो आने जाने का खर्चा लगता है उसमें, उसके बाद कई बार पार्किंग फ़ीस लगती है, उसके बाद अगर आप किसी दूर अपने आप गांव में रहते हैं या आपके शहर के आसपास कोई कोचिंग नहीं है तो आपको जाके रहना पड़ता है, उसमें आपका मंथली एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ जाता है, आपका खाने का, रहने का और अन्य चीज़ों का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो सारे के सारे आपके खर्चे इसमें दूर हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे Real-time interaction है Teachers के साथ, तो ऐसा नहीं है कि वीडियोस चल रही हैं तो आप टीचर से बातचीत नहीं कर सकते या उनसे जुड़ नहीं सकते, बल्कि यहाँ पे आपका जो कनेक्ट है वो अच्छे से होता है। आप लाइव चैट के अंदर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, टीचर साथ के साथ आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद आप पर्सनलाइज doubt sessions ले सकते हैं जिसके अंदर आप टीचर से बात कर सकते हैं। तो Teachers के साथ आपका इंटरेक्शन जो है वो पूरा अच्छे से रहेगा, जैसे कि आपका ऑफलाइन क्लासेस में रहता है। तो आप इस चीज़ को तो बिल्कुल मन से निकाल दीजिए कि Teachers के साथ इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा या डाउट्स जो है वो बच जा रहे हैं, डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे। इसके अलावा आपको यहाँ पे अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज़ मिलेगी। तो एग्जाम से पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपने कितने टेस्ट किए, क्योंकि जितने टेस्ट किए और स्पेशली जो हम टेस्ट में गलत करते हैं चीज़ें वो हमें ज़रूर याद रह जाती हैं। तो इसलिए टेस्ट के अंदर की जो गलतियां हैं वो आपकी बार बार रिवाइज होंगी। तो आपको अलग से टेस्ट सीरीज़ के लिए कोई पेमेंट नहीं करना, इसके अंदर आपके अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज़ रहेंगी जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा हर क्लास के आपको PDF notes मिलेंगे एंड PDF भी आपको दोनों तरह से मिलेंगे, एनोटेटेड और बिना एनोटेटेड। तो अगर प्लेन सपोज कीजिए आपने कोई एमसीक्यू का कोर्स लगाया और उसके अंदर आपने प्लेन PDF फाइल ले ली, तो आप बाद में उसको खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चंस याद हो गए। एंड बाद में आप उसे अनएनोटेड जो एनोटेटेड है जिसमें Teachers ने आपको आंसर्स और रीजंस वहाँ कराए हैं उसके साथ मैच करके देख सकते हो कि आपकी रीजनिंग कितनी करेक्ट थी। तो इस तरीके से आपके एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। प्लस आपको जो थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं उनके भी हर एक चैप्टर के हर एक वीडियो के PDF notes दिए जाते हैं। इसके अलावा आपका फुल सिलेबस कवरेज होता है। बहुत बार बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि हमारा जो सिलेबस है वो अधूरा रह गया, सर ने एनसीईआरटीज नहीं कराई या कुछ नहीं कराया, कुछ ना कुछ किसी ना किसी कोचिंग पे कुछ रह जाता है। तो बहुत सारी कोचिंग्स जो है वो कंप्लीट भी करा देती हैं, लेकिन कुछ बच्चों का रह जाता है। लेकिन Unacademy पे आपको पूरा पाठ्यक्रम कराया जाएगा, पूरा सिलेबस आपका कवर किया जाएगा। एंड इसके अंदर एक और एडवांटेज है, वो ये है कि अगर आपको लगता है किसी टीचर ने कोई टॉपिक मिस कर दिया या कोई टॉपिक आपको ठीक से समझ नहीं आया, तो आप वो स्विच करके दूसरे टीचर का सेम टॉपिक सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। उसके अंदर भी आपको कोई रोक नहीं है, कोई आपके एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है।
एंड लास्टली आप सभी वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो और ऑफलाइन भी देख सकते हो। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि किसी रिमोट एरिया में रहते हैं या फिर किसी भी रीज़न से वहाँ पे इंटरनेट की रिसेप्शन अच्छी नहीं आती। जैसे सपोज करो अभी साइक्लोन वगैरह आ गया था तो इंटरनेट रिसेप्शन जो थी बहुत सारे एरियाज़ में इंडिया में, वो कोस्टल एरियाज़ की तरफ वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी। उस केस में अगर आपने सब कुछ डाउनलोड करके रखा हुआ है तो आपका सिलेबस, आपकी पढ़ाई नहीं रुकती और आप साथ के साथ उन चीज़ों को रिवाइज़ कर सकते हो, उन चीज़ों को देख सकते हो और आपका जो पढ़ाई का नुकसान है वो कहीं ना कहीं अवॉइड हो जाता है। प्लस आपका डाटा भी बचता है। तो अगेन क्योंकि आप बार बार अगर चलाओगे तो आपका डाटा यूज़ होगा, तो उस केस के अंदर आप एक बार ऑफलाइन सेव करके रख लोगे तो उसे जितनी मर्जी बात आप रिपीट पे चला सकते हो और ऑफलाइन सारी की सारी वीडियोज़ को देख सकते हो। तो ये अगेन एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये कुछ एडवांटेजेस मैंने बताया आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए Unacademy प्लस। अगर आपको लगता है कि Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन अच्छा है, आप हमारी वीडियोस देखते हो, हमारी क्वालिटी देखते हो, तो आप ज्वाइन करेंगे तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा using the code A N I seven. तो इस कोड से आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आपका जो नेट अमाउंट है वो काफ़ी कम आ जाता है। और मैंने आपको शुरू में भी जैसा बताया था, अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन इकट्ठे ले लेते हो तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक डिस्काउंट मिल रहा है और plus ten percent extra discount भी मिल रहा है using the code A N I seven. तो अगेन ये बहुत अच्छी डील है अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching this video and have a nice day.